आज का जो विषय है मेरा तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और आप लोग मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए। शायद इस माध्यम से हम अपनी बात सरकार, विभाग, शायद यूनिवर्सिटी तक कहीं ना कहीं पहुँचा सके। आज का जो मेरा विषय है वो है pgr, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर। एक क्वेश्चन जो सबके मन में आ रहा है कि ये pgr होता क्या है, pgr है क्या? तो जहाँ तक मैं सीख पाया, समझ पाया, ये पौधों के हार्मोन्स है जो कि पौधों में छोटी-छोटी मात्रा में विशेष कार्यों के लिए पौधों के अंदर बनता है। अब एक और क्वेश्चन आता है कि ये pgr के कितने प्रकार होते हैं। वैसे तो आपको अमूमन मार्केट में बहुत तरह के पीजीआर्स मिल जाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के। ये प्लांट की ग्रोथ को रेगुलेट करता है। तो जो बेसिकली जिसके pgr के बारे में मैं बात कर रहा हूँ वो लगभग पांच तरह के होते हैं। तो इसमें जो सबसे पहले आता है वो आता है ऑक्सिन। आपने सबने सुना होगा। इसमें जो ऑक्सिन में क्या-क्या आता है, जो जो मुझे पता है मैं उसी के बारे में बात करूँ, और जो ज़रूरी पार्ट है हमारे लिए, ये ज़रूरी है नहीं है, इसके अच्छा या बुराई या क्या क्या हो सकती है। तो एन डबल ए और आई बी ए, ऑक्सिन में दो तरह की चीज़ों को मैं ऐड कर रहा हूँ, एक एन डबल ए और एक I B A. N double A को मैं अगर एक किसानी भाषा में आपको समझा पाऊँ जिससे आप समझ पाएंगे, वो होता है प्लेनोफिक्स। जो आपका प्लेनोफिक्स होता है वो एन डबल ए होता है, और आई बी ए होता है रूटेक्स करके जो बाजारों में मिलता है अमूमन, जिससे रूट डेवलपमेंट होती है। और ये करता क्या है, ये फलों को झाड़ने से रोकने के लिए होता है, फलों में थिनिंग के लिए होता है। यह पौधों में पौधों की वृद्धि को कम और ज़्यादा कर सकता है। और इसके अपोजिट आईबीए जो है वो जड़ों को बनाने के काम आता है। ये ऑक्सिन की फंक्शनिंग है जो मैं समझ पाया हूँ। दूसरा हमारा टॉपिक आता है जिब्रेलिन। आप सब लोगों ने सुना होगा gibberellic acid, gibberellic acid. Gibberellic acid में जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, जिसके किसान की से मैं बात करना चाहूँगा, एक जी थ्री आपने सुना होगा और G G A four, G A seven, जो आज के दौर में चर्चा का विषय सोशल मीडिया पे बना हुआ है। तो जो जी ए थ्री है वो होता कहाँ है? वो फलों के बीज में होता है। बहुत सारे, जिस साल आप देखते होगे बहुत सारे सेब लगते हैं आपके, अत्यधिक फ़सल लगती है तो नेक्स्ट ईयर आपके फूल नहीं आते, क्योंकि जो जी ए थ्री होता है, वो नेक्स्ट ईयर के बर्ड को बनाने में आपकी हेल्प नहीं करता बिल्कुल भी नहीं। तो जो जी ए फोर और जी ए सेवन है, ये जी ए थ्री को काउंटर करता है और बढ़िया फ़सल, एक अच्छी फ़सल को आपको देता है और अच्छी फ़सल के साथ साथ आपको रिटर्निंग ब्लूम मतलब ये श्योरिटी देता है कि अगली साल भी आपका अच्छा फ्लावर बड बनेगा और निकलेगा। अमूमन आपने देखा होगा कि एक सर्च कई बार सुना है मैंने कि बहुत सारे अगर किसी भी फल के आप बीज खाएँगे तो आदमी मर भी सकता है बीज को। तो इसके पीछे एक ही कारण कि जो जी ए थ्री है वो कहीं ना कहीं आपके लिए जो बीज के अंदर बनता है वो हार्मफुल भी हो सकता है। और जो जी ए थ्री है पर्थनोकॉर्पी, बिना बीज का फल बनाना। मैक्सिमम हमारे हिंदुस्तान में ये अंगूर, केला, मटर, टमाटर, ककड़ी, आजकल एक शब्द चला है खीरा, जिसको ककड़ी के या बैंगन के रूप में बोला जाता है, उसमें इस्तेमाल किया जाता है। और शायद जो अंगूर केला आप अंगूर खाते होगे, उसमें जी थ्री मैक्सिमम इस्तेमाल होता है इंडिया में, वो लंबे लंबे से अंगूर होते हैं, वो जिब्रेलिक एसिड जी थ्री के से ही बनते हैं। और जिब्रेलिन यह पौधे को वृद्धि को नियमित करने वाला होता है, जो पौधों की वृद्धि होती है उसको नियमित करने में ये अहम भूमिका अदा करता है। उसके साथ साथ आता है तीसरे नंबर पर साइटोकेनियन। साइटोकेनियन में आपके सिक्स बी है। साइटोकेनियन में और भी कुछ आज चीज़ें आ सकती है जो हमारे मतलब की है वो मैं पकड़ूँगा, वो है सिक्स बी ए। ये पौधों में हार्मोन्स का वह वर्ग होता है जो पौधे को बढ़ने में मदद करते हैं, पौधों को बूढ़ा होने से बचाते हैं। और जो ये साइटोकाइनिन होता है ये करता क्या है, ये फ्रूट्स की सेल डिवीजन, मैं अपनी बहुत सारी वीडियोस में आपको बता चुका हूँ कि सेल डिवीजन क्या होता है। सेल डिवीजन आपके फ्रूट साइज को डिपेंड कर रहा है कि आने वाले टाइम में आपका फ्रूट का साइज कैसा होगा। फ्रूट साइज को साइटोकाइनिन बढ़ाएगा और ये नर्सरी में फेदरिंग के लिए इस्तेमाल किया जा, जाता है पूरी दुनिया में। उसके बाद आता है आपका इथेलीन। इथेलीन शायद आपको समझ नहीं आएगा ऐसे। इथोफोन, जो इथरल की आप spray करते हैं उसमें इथोफोन नामक सॉल्ट होता है। ये फल को पकाने के लिए काम आता है, जैसे केला और आम। मेरे हिसाब से केला और आम की इंडस्ट्री इसी इथेलीन पर डिपेंड है, डिपेंडेंट है। इसके बाद जो पांचवी कैटेगरी आती है इन pgrs की, मिसलोनियस, अलग से एक वर्ग है मिसलोनियस। इसको अगर मैं सिंपल भाषा में एक्सप्लेन करूँगा आपको तो इसमें जो कुछ एक ब्रांड या जो नाम से बाज़ार में आते हैं तो डॉर्मेक्स, लिहोसिन, C C C P three, रिगालिस, ये बीमे बनाने का काम करता है। जैसे डोरमैक्स आपके बड ब्रेकर का काम करता है, बड को ब्रेक करने का काम करता है। और जो लिहोसिन, सीसीसी और रिगालिस टाइप की है, ये ग्रोथ को रोकने का काम करती है। जब तक आप, आपके फ्रूटिंग बड कब बनता है आपके इसमें, जब आप एक ग्रोथ को, पौधे की वेजिटेटिव ग्रोथ को कंट्रोल करके बीमों में कन्वर्ट करते हैं। आपने मेरी वीडियोस देखी होगी, हम बीमा बनाने की ओर जाते हैं, जो हमारी प्रैक्टिस है वो तब पॉसिबल है जब आपके <clears throat> growth को रुकेगी, जिसके लिए आपने याद होगा एक रिगालिस प्लस करके भी आया था एक प्रोडक्ट। तो ये कुछ pgrs है जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और एक चुनौतीपूर्ण विषय है।